नमस्कार। जब कोई राज्य सरकार का कर्मचारी किसी भी प्रकार सेवा में रहते हुए कोई गलती करता है या फिर कोई पद पर रहते हुए पद का दुरुपयोग करता है तो प्रथम दृष्टया उसे निलंबित किया जाता है। तो आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि जब कोई राज्य सरकार का कर्मचारी निलंबित होता है तो उसकी सामान्य प्रक्रिया क्या है, कौन-कौन से निलंबन के पश्चात कौन-कौन से नियम है वो लागू होते हैं और राजस्थान सेवा नियम के अनुसार निलंबन का प्रावधान राजस्थान सेवा नियम के कौन से नियमों के तहत प्रावधान किया गया है, इसे हम संपूर्णतः इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले निलंबन है क्या? सामान्य तौर पर निलंबन को सजा कहा जाता है, लेकिन निलंबन वास्तव में सजा नहीं होती है, यह एक सहज प्रक्रिया होती है ताकि जब कोई व्यक्ति पद पर बना रहेगा तो उस जांच को प्रभावित न करे, इसलिए उसे निलंबित करके उसका मुख्यालय परिवर्तित किया जाता है। राजस्थान सेवा नियम के नियम तिरपन, चौवन और पचपन के में निलंबन का प्रावधान किया गया है। इसके साथ साथ सीसीए नियम तेरह में भी इसका प्रावधान किया गया है। अब जब कोई सरकारी कर्मचारी निलंबित होगा तो वो जाहिर सी बात है कि वो कार्य तो नहीं करता है, तो उस अवधि में उसे वेतन तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन उसे निर्वाह भत्ता देय होगा। निर्वाह भत्ता किस प्रकार से निर्धारित होगा कि अगर वही कर्मचारी जब निलंबित किया जा रहा है, जैसे उस समय अगर वो अर्धवेतन अवकाश पर जाता तो उस समय उसे कितना वेतन एज ए बेसिक के रूप में दिया जाता, तो ऐसी स्थिति में उसे अर्ध वेतन पर मिलने वाले अवकाश वेतन का भुगतान किया जाएगा निर्वाह भत्ते के रूप में। उसके साथ साथ उस पर डीए का भी प्रावधान होगा। ठीक है, उसके बाद में अगर कोई सरकारी कर्मचारी छह माह से ज़्यादा निलंबन अवधि पर रहेगा तो नियुक्ति प्राधिकारी या फिर जिसने उनको निलंबित किया है उसे वो उस निर्वाह भत्ते को घटा बढ़ा भी सकता है। बढ़ाएगा किस स्थिति में? अगर वो निलंबन अवधि सरकारी कर्मचारी की गलती से अगर निलंबन अवधि बढ़ी है तो ऐसी स्थिति में उसे वो निर्वाह भत्ते को घटा सकता है, और जांच अवधि है वो कर्मचारी की गलती से नहीं बढ़ी है, विभाग की गलती से बढ़ी है, तो उसे वो बढ़ा भी सकता है। बढ़ाना अंतिम तौर पर जो निर्वाह भत्ता ले रहा है उसका 50 प्रतिशत यानी कि कुल पचहत्तर प्रतिशत तक निर्वाह भत्ता अधिकतम देय होता है। और निर्वाह भत्ता रोकने का नियुक्ति अधिकारी को या किसी को भी कोई अधिकार नहीं होता है, मतलब वो निर्वाह भत्ते को रोक नहीं सकता है। तो निर्वाह भत्ते का भुगतान तभी होता है जब किसी कर्मचारी को निलंबित किया जाता है, तो निलंबन के पश्चात वो एक एप्लीकेशन या फिर एक प्रमाण पत्र देगा कि निलंबन के पश्चात वो किसी अन्य कार्य में नहीं लगा है और वो निर्वाह भत्ता लेना चाहता है, तब उसका निर्वाह भत्ता शुरू किया जाता है।
इसके बाद में अगर कोई निलंबित सरकारी कर्मचारी है तो उसमें कुछ उस अवधि में भी उसे, उसके दोष माने जाते हैं। जैसे मान लीजिए कोई सरकारी कर्मचारी जो निलंबित है और बिना सूचना के मुख्यालय छोड़ देता है। मुख्यालय क्योंकि निलंबित अवधि में उसका मुख्यालय परिवर्तित किया जाता है, उस परिवर्तित मुख्यालय पर उसे उपस्थिति देनी होती है। वो बिना सूचना के मुख्यालय नहीं छोड़ सकता। इसके साथ साथ बिना वहाँ पर अवकाश पर नहीं रह सकता। निलंबन अवधि में है वो अवकाश दे नहीं होता है किसी भी परिस्थिति में। हाँ, मान लीजिए कोई गंभीर परिस्थिति, पारिवारिक परिस्थिति हो तो उस अवधि में वो अनुमति लेकर मुख्यालय छोड़ सकता है। अगर कोई सरकारी कर्मचारी जो निलंबन अवधि में चल रहा है और वो बिना सूचना के मुख्यालय छोड़ता है या अवकाश पर रहता है तो सीसीए नियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत उस पर एक और कार्यवाही प्रस्तावित की जा सकती है। अब मान लीजिए कुछ समय के बाद, क्योंकि निलंबन अवधि जो होती है वो दरअसल निलंबन के काल में काल के पश्चात जो जाँच अधिकारी होगा वो एक रिपोर्ट देगा और रिपोर्ट के आधार पर उसे बहाल किया जा सकता है अगर वो दोष मुक्त पाया जाता है तो। तो बहाल जब करेगा कोई अधिकारी या प्राधिकारी तो उस आदेश में एक लिखेगा कि निलंबन अवधि कर्तव्य पर व्यतीत अवधि मानी जाएगी या नहीं मानी जाएगी। अगर ऐसा वो उल्लेख करता है, अगर वो मानी जाएगी करता है तो उसके जो आगे आने वाली वेतन वृद्धि या फिर उसकी जो पेंशन योग्य सेवा में है उसकी गणना की जाएगी। और अगर वो कहता है कि नहीं मानी जाएगी तो ऐसी स्थिति में उस पर है वो विपरीत प्रभाव पड़ता है। अब है निलंबन काल। निलंबन काल जो अवधि है वो निलंबन काल को अवकाश अवधि में भी प्रस्तावित किया जा सकता है। मान लीजिए एक कर्मचारी है वो निलंबित रहा तीन महीने तक और वो वापस बहाल हो गया, और बहाल होने के बाद में क्योंकि ये तीन महीने का गैप आ गया तो ऐसी स्थिति में वो अवकाश के लिए भी प्रस्तावित किया जा सकता है, क्योंकि वो निर्वाह भत्ते के रूप में तो उसे कितना वेतन मिला है, पचास प्रतिशत तक। अब वो सरकारी कर्मचारी चाहे तो उसे उस निलंबन अवधि को अवकाश में प्रस्तावित कर सकता है। मान लीजिए वो पीएल कटवा ले, मान लीजिए वो मेडिकल कटवा ले, तो ऐसी स्थिति में उसे क्या किया जाएगा, उसे उस स्थिति में ये देखा जाएगा अगर उसे ज़्यादा भुगतान हुआ है तो उसकी वसूली की जाएगी, और अगर कम भुगतान हुआ है तो उसे एरियर के रूप में भुगतान दे होगा, क्योंकि अवकाश है वो दरअसल अवैतनिक अवकाश भी होता है और वैतनिक अवकाश भी होता है। अगर वो वैतनिक अवकाश कटवाएगा तो उसे उसका भुगतान किया जाएगा, अवैतनिक अवकाश कटाएगा तो उसे उसने जितना भी निर्वाह भत्ता लिया है वो उसकी वसूली की जाएगी। निलंबन अवधि है वो अधिकतम छः महीने तक की जा सकती है। अगर उसके बाद में बढ़ाई जाती है और बढ़ाई जा सकती है किसी अन्य कारणों से, और दो वर्ष से ज़्यादा अगर निलंबन अवधि रहेगी तो ऐसी स्थिति में उसके, उसे न्यायालय के माध्यम से अनुमोदन होना जरूरी होता है। तो इस प्रकार से कोई भी सरकारी कर्मचारी जो निलंबित रहेगा तो उसे निर्वाह भत्ते में भी कुछ कटौतियाँ करवानी होगी। कुछ कटौतियाँ हैं वो अनिवार्य होती है और कुछ कटौतियाँ हैं वो वैकल्पिक होती है। और अनिवार्य कटौतियों में जैसे जीआईएस की कटौती है, आरजीएचएस की कटौती है, तो ये सारे जो इसके साथ साथ इंश्योरेंस की कटौती, एसआई की और जीपीएफ जो वो कटवाएगा उसमें वो कटवा सकता है। तो इस आधार पर है वो निलंबन की प्रक्रिया को हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।